Bollywood की खूबसूरत अभिनेत्रियों में से एक Karisma Kapoor Bollywood इंडस्ट्री का एक जाना माना नाम है, जिन्होंने 90 के दशक में अपनी खूबसूरती और अपने अभिनय से सभी को अपना दीवाना बना लिया था। Karisma Kapoor जितनी अपनी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर सुर्खियों में रहती थी, उतनी ही अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी सुर्खियों का हिस्सा बनी रहती है। इनकी शादी से जुड़ा एक ऐसा किस्सा है जिस पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, तो जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। और अगर आप भी Karisma Kapoor के चाहने वालों में से एक है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। दोस्तों, 1991 में फिल्म प्रेम कैदी से अपने करियर की शुरुआत करने वाली एक्ट्रेस Karisma Kapoor ने अपनी पहली ही फिल्म से Bollywood इंडस्ट्री में एक अलग ही छाप छोड़ी, लेकिन उन्हें असली पहचान 1996 में आई फिल्म राजा हिंदुस्तानी से मिली, जिसके चलते हुए आज भी दर्शकों के दिलों में जिंदा है। लेकिन ना चाहते हुए भी Karisma Kapoor की पर्सनल लाइफ हमेशा ही विवादों में रही है। Karisma Kapoor ने बिजनेसमैन संजय कपूर से साल 2003 में शादी की और इस शादी से उनके दो बच्चे भी हुए। हालांकि इनकी शादी ज़्यादा समय तक नहीं टिक पाई। जानकारी के लिए बता दें कि Karisma Kapoor संजय कपूर की दूसरी पत्नी थी। जी हाँ दोस्तों, Karisma Kapoor के बाद संजय कपूर ने तीसरी शादी प्रिया सचदेवा से की। Karisma Kapoor अपनी शादी को अपनी ज़िंदगी का सबसे खौफनाक पल मानती है। Karisma Kapoor ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि जब वह प्रेग्नेंट थी तो संजय कपूर उनके लिए एक ऐसी ड्रेस लेकर आए थे जो प्रेगनेंसी के दौरान उन्हें सूट नहीं करती थी, जिस वजह से उन्होंने उस ड्रेस को पहनने के लिए मना कर दिया, जिस वजह से उनके पति और उनकी सास ने करिश्मा पर हाथ उठा दिया। यहाँ तक कि Karisma Kapoor ने अपने बयान में कहा था कि उनके पति संजय कपूर ने उनके हनीमून के दिन उनके साथ एक डील भी की थी। बता दें कि Karisma Kapoor शादी के बाद घरेलू हिंसा का भी शिकार हो चुकी है। Karisma Kapoor ने यह भी बताया कि संजय कपूर उनसे हर छोटी-मोटी बात पर झगड़ते और बहस किया करते थे। जब संजय कपूर अपनी हरकतों से बाज नहीं आए तो Karisma Kapoor ने साल 2016 में संजय कपूर से तलाक ले लिया और अब Karisma Kapoor सिंगल मदर बनकर अपने बच्चों की देखभाल कर रही हैं। वेल दोस्तों, जो Karisma Kapoor ने किया, क्या सही किया या गलत, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।